नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम समझेंगे हमारी ज़ुबान के बारे में कि ज़ुबान जिसमें किसी प्रकार की कोई भी हड्डी नहीं है और अगर गलत चल जाए तो आपकी सारी हड्डियाँ तुड़वाने का दम रखती है। तो इसी तरीके से आपकी ज़ुबान देखिए हर जगह इस्तेमाल होती है। हर एक अगर हम देखें कि आपके सोशल रिस्पेक्ट, आपकी एक टोटल आपकी इमेज आपकी ज़ुबान से ही ज़ाहिर होती है। अगर आपकी ज़ुबान अच्छी नहीं तो आपको कोई इम्पोर्टेंस नहीं देगा। आपके अंदर चाहे काबिलियत भर भर के आपके अंदर हो, पर आपकी उस काबिलियत की कोई वैल्यू नहीं है जब तक आप उसे एक्सप्रेस ना कर पाएँ। आपने कवि देखे होंगे, आपने अच्छे लेखक देखे होंगे, अच्छी अच्छी स्टोरीज़ देखी होंगी, पिक्चर्स हिट होती हैं, बहुत कुछ होता है इस सब के पीछे, यानी कि वो क्या एक्सप्रेस कर रहे हैं, किस तरह से आपके सामने कोई कलाकार बोलता है तो वो मंत्रमुग्ध कर लेता है, किस तरह से कोई अच्छी पंक्तियाँ कविता की बोलता है तो मंत्रमुग्ध कर देता है। इसी तरीके से आपकी ज़ुबान है। ज़ुबान के बारे में एक सिंपल सी कहावत है, अगर आपकी ज़ुबान मीठी है तो बनाए वो अच्छे अच्छे काम, और अगर ये ज़ुबान ही कड़वी है तो आपका जीना कर दे हराम, कहीं का ना छोड़े आपको। तो इसी तरीके से आप ज़ुबान की ही इम्पोर्टेंस है, बाकी इम्पोर्टेंस को तो आप दरकिनार कर दीजिए। यहाँ पर सबसे पहली तवज्जो या फिर इम्पोर्टेंस देनी है तो वो देनी है आपको अपनी ज़ुबान को। किस तरह से हम अपनी ज़ुबान को इस्तेमाल करें, क्या कंडीशंस ऐसी हो जाती हैं जब हमारी ज़ुबान हमारा साथ नहीं देती है, हम किसी भी तरह से सामने वाले को अपनी ज़ुबान से अट्रैक्ट नहीं कर पाते हैं, हमारी ज़ुबान एक तरीके से स्थल रहती है, किसी भी तरह की उसमें हरकत नहीं है, ऐसी हरकत नहीं है जो खास कर किसी सामने वाले को अट्रैक्ट कर सके या आपका प्रभाव उसके ऊपर डाल सके। अब इस ज़ुबान से हम किस तरह के काम लेते हैं, आप अपनी फैमिली में हो तब फैमिली के साथ रिलेशन अच्छे बनाती है अगर ज़ुबान अच्छी है तो। और अगर आप कहीं पर करियर में हैं, जॉब में हैं, तो आपको एक अच्छी पोजीशन मिल जाती है। आपने कई लोग देखे होंगे जो कि अच्छी काबिलियत रखते हैं, उनके अंदर एक अच्छा पोटेंशियल है, सब कुछ है, पर वो तरक्की नहीं कर पाता है। और जो सामने वाला इंसान है जिसे आप गधा समझते हो वो तरक्की कर जाता है, जबकि असल में गधे तो आप हुए। क्यों? क्योंकि आप तो मेहनत कर रहे हो, वो सामने वाला तो मेहनत कर ही नहीं रहा। तो यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग की कहीं ना कहीं गलती हो जाती है कि आप जिसे गधा समझ रहे हो वो गधा नहीं, वो घोड़ा है, और आप कहीं ना कहीं गधे की तरह मेहनत किए जा रहे हो और उस मेहनत का फल आपके सामने वाले लोग उठा रहे हैं।
क्योंकि वो सामने वाला जानता है कि किस तरह से मक्खन लगाया जाता है, बटरिंग की जाती है, किस तरह से चापलूसी की जाती है, और यही चापलूसी या मक्खन लगाने की काबिलियत देता है बुध। अगर बुध इंसान का सही नहीं होगा ना तो इंसान बहुत कड़वा बोलने वाला होगा, जिसे कहते हैं कि हम तो सीधा सीधा बोल देते हैं सामने वाले को, चाहे बुरा लगे चाहे अच्छा। ये चीज़ें, ऐसी बातें हर जगह काम नहीं करती हैं। अगर आप देखें तो हर एक वर्ड को कहने का एक लहजा होता है, हर एक वर्ड को कहने का एक तरीका होता है। अगर आप किसी अपंग व्यक्ति को उसकी अपंग अपंग होने की कमज़ोरी के बारे में बोलेंगे तो सामने वाले को बुरा लगेगा। क्यों ये वर्ड्स आजकल बोले जाते हैं, फिज़िकली चैलेंज, दिव्यांग या फिर कुछ भी, या किसी को आप चोर को भी चोर बोलोगे तो बुरा तो लगेगा ही। तो इसी तरीके से आपको ज़ुबान को किस तरह से डिप्लोमेटिक यूज़ करना है वो आपके अंदर काबिलियत होनी चाहिए, क्योंकि ये ज़ुबान ही आपके रिलेशंस को बिगाड़ती है। आज के टाइम में आप देखें तो बहुत सारे झगड़े, बहुत सारी कुछ होती हैं, ये सब कारण होते हैं ज़ुबान के। उसने आपके ऊपर ईंट फेंकी, आपने बड़ा पहाड़ फेंक दिया, यानी कि शटलिंग होना शुरू हो जाती है। उसने कुछ दो शब्द कहे, आपने उसके बदले में चार शब्द कहे, तो जंग यही ज़ुबानी जंग रुकती नहीं है। ये ज़ुबानी जंग अगर देखनी है तो अगर फ़ौजी भाई आपके कोई आसपास रहते हैं और उनकी खासकर बॉर्डर पे ड्यूटी लगती है तो उसे कहते हैं ज़ुबानी जंग। जो इंडिया की धरती पर खड़े होकर हमारे शूरवीर जब वो गालियाँ निकालते हैं सरहद के उस पार लोगों को, तब देखिए कि किस तरह से उसे कहते हैं एक जज्बा और उसे कहते हैं एक्चुअल में अपनी ज़ुबान को सही तरह से इस्तेमाल करना। क्योंकि उनकी देखिए जब रेडियो फ्रिक्वेंसी मैच कर जाती है आपस में, तब कहीं ना कहीं उनके सिग्नल इधर मिल जाते हैं, तो यहाँ से गालियों की बौछार होनी शुरू हो जाती है। गोली तो नहीं चला सकते, गोली और गाली एक तरीके के ही असर करती हैं। तो इस तरह से वो अपनी फ्रस्ट्रेशंस, अपना सब कुछ निकालते हैं, वो उनकी लेवल की चीज़ें हैं। पर वही जंग का मैदान जब हम घर में बना देते हैं, तब यहाँ पर तो जूते चप्पल ही बरसते हैं, हाथ गोले या फिर ग्रेनाइट ये नहीं बरसते हैं, वो बरसते हैं सरहद पर ही। और घर में तो जूते चप्पल डंडा जो मिल जाए, फिर जब झगड़े होते हैं तो सिर ही फूटते हैं लोगों के। कारण होती है ज़ुबान। आपकी ज़ुबान जिसमें अगर हम उसे एक्चुअल में समझे, जिसे कहा जाता है बुध। बुध क्यों? अकेला बुध नहीं है ज़ुबान। कभी भी देखिए, हम चीज़ों को समझते हैं, अगर हम इसे थोड़ा सा और आगे एक्सपेंड करें तो ज़ुबान क्या है, एक तरह से हमारा चमड़ा है। और यहाँ पर आपकी ज़ुबान एक तरीके से बुध का संबंध रखती है, और जहाँ बुध का संबंध आ गया वहाँ शनि का संबंध तो नेचुरली ही आ जाता है। चाहे आपकी ज़ुबान असली है, चाहे नकली है, चाहे वो मरे हुए जानवर की, चाहे असली जानवर की, जो मर्जी है, क्योंकि वो काम तो कर रही है, बुध का सपोर्ट तो ले ही रही है। अब बुध और शनि का सपोर्ट कहाँ कहाँ आ जाता है? जब जहाँ पर आपकी ज़ुबान चालाकी से इस्तेमाल हो, वहाँ इस ज़ुबान के साथ शनि का संबंध लग जाता है। और जब इंसान शनि की खुराक लेना शुरू कर दे, उसकी ज़ुबान को चस्के लगना शुरू हो जाएं, गंद ऊल जलूल खाना, नशे करना, तब समझिए उस ज़ुबान पर शनि का असर, मंदे शनि का असर आना शुरू हो गया। और बुध का भी यही हाल है, बुध पर भी उस समय कोई अच्छी तासीर नहीं रहती, बुध की भी एक अच्छी स्ट्रेंथ नहीं रहती जब हम ये उल जलूल चीज़ें खाना शुरू कर देते हैं। खासकर बुध नेगेटिव वाला जगह जगह थूकता हुआ पाएगा, कहीं वो तंबाकू खाता होगा या कुछ भी, उसे थूकने की आदत होगी। और ऐसे करने से इंसान अपने बुध को इनडायरेक्टली बहुत ख़राब कर लेता है। तो इस तरह से हमें अपने ग्रह को समझना होगा। सबसे पहली चीज़ यही है कि हमें बटरिंग सीखनी है। बटरिंग यानी कि आपको, अगर आपको खुद को पता है कि मेरी ज़ुबान कड़वी है तो आप अपनी ज़ुबान को मीठा बनाइए, क्योंकि ये कड़वी ज़ुबान वाले हमेशा पिछड़ जाते हैं। कैसे पिछड़ जाते हैं? मान लीजिए आप कहीं बिजनेस करते हैं और आपकी ज़ुबान कड़वी है, तो आपका ग्राहक एक बार तो सामान ले लेगा और सामान लेके बाहर निकलेगा, आपको चार गालियाँ निकालेगा मन ही मन, और दोबारा आपकी दुकान या आपके आप, आपके ऑफिस में कभी नहीं आएगा। इसी तरीके से अगर घर में हो तो घर वाले भी आपको साइड कर देंगे। अगर आप सोशल कहीं बाहर हो तो बाहर भी आपको लोग इम्पोर्टेंस नहीं देंगे। अगर आप जॉब पर हो तब भी आपको इम्पोर्टेंस नहीं मिलेगी। कुल मिला के क्या होगा, आप अकेले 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 अलग थलग पड़ते जाओगे। और ऐसा अलग थलग पड़ने वाला व्यक्ति ही खासकर डिप्रेशन में जाता है। उसको कुछ ना कुछ मानसिक परेशानियां हो जाती हैं। मानसिक परेशानियां, दिमाग उलझन, बेमतलब की डिप्रेशन, डर, चिंता, वहम या फिर वहमी, कुछ ना कुछ लोग बुढ़ापे में आके पागल हो जाते हैं एक तरीके से। एक पागल की मुझे कहानी याद आई, हमारे ही एरिया में एक कुछ टाइम पहले था, अब नहीं है। तो वो जब भी देखो गालियाँ देता रहता था, उसे आदत थी क्योंकि दिमाग में कुछ उसके फ़र्क था, तो इस तरह से वो गालियाँ देता रहता था। तो बच्चे क्या करते थे, उसको छेड़ के चले जाते थे। जब छेड़ के चले गए तो वो एक बार गाली देना शुरू होता था, चाहे वो सड़क पे खड़ा हो चाहे कहीं भी खड़ा हो, एक बार गाली देना शुरू करता था तो एक सांस में पता नहीं कितनी गालियाँ दे देता था और गालियाँ ही देता रहता था। तो इस तरह से उसके पास कोई आता जाता नहीं था, उसको कोई बुलाता नहीं था, घर वालों ने भी बाहर निकाल रखा था। यानी कि इस तरह से वो आदमी अकेला थकेला पड़ जाता है। और जब अकेला इंसान होता है तब डिप्रेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इंसान को जब सही सलाह ही नहीं मिलती है तब ऐसे ही लोग फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा लॉसेस खाते हैं, कहीं गलत इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, कहीं शेयर मार्केट में गलत पैसा फंसा देते हैं, और कई लोग तो इनसे पैसा लेके चले जाते हैं, इनको पैसा ही नहीं देते हैं। क्यों? क्योंकि ये ये समझता है इंसान कि मुझसे ज़्यादा कोई स्ट्रांग या फिर ज़ुबानी ताकतवर नहीं है और मुझसे सब लोग डरते हैं, और अगर मेरा कोई पैसा लेगा तो डर के मारे मेरा वापस भी करेगा। पर यही सबसे बड़ी भूल हो जाती है। वो सोचता तो है, एक दीपक तले अंधेरे वाली बात आ जाती है कि दीपक उजाला दे रहा है। इसी तरीके से दीपक समझता है मैं सबको उजाला दे रहा हूँ, पर वो खुद अंधेरे में बैठा होता है, उसके नीचे अंधेरा होता है। इसी तरीके से ऐसे व्यक्ति अपने आप को अंधेरे में रखकर अपना नुकसान करते हैं। इस तरह के नुकसान से बचने के लिए अपनी ज़ुबान को सही रखना है। अब देखिए, मैंने आपको इतने पॉइंट्स बता दिए कि इसके बाद तो मैं नहीं समझता हूँ कि आपको उपाय भी देने हैं, पर फिर भी मैं आपको एक दो उपाय दूंगा। पर सबसे पहला मेरा जोर यही है कि बुध को सही करना कैसे है। अब कुछ सेल्फ प्रैक्टिसेस होती हैं जिनके ज़रिए हम बुध को सही करते हैं। हर एक चीज़ उपाय के ज़रिए नहीं होती है, हमें खुद भी कुछ करने होते हैं। परहेज नाम से भी कोई चीज़ है, कुछ कहीं रखती है एक औहदा, तो उसका भी इम्पोर्टेंस है कि मान लीजिए कि आपकी ज़ुबान अच्छी नहीं है, आपकी ज़ुबान मीठी नहीं है, आप जिसको भी बोलते हो जूता मार बोलते हो, इस तरह से बोलते हो कि सामने वाले के ऊपर बिना कुछ कहे आप तीर बरसा दो। ऐसी थोड़ी सी वाणी को थोड़ा सा कंट्रोल करना शुरू करिए, ज़ुबान को मीठा रखना शुरू करिए, क्योंकि बुध का उपाय ही मंगल से भी किया जाता है और मंगल मीठा है। ज़रूरी नहीं कि आप ज़ुबान पे रोज़ शहद लगाएं, अपने अपनी ज़ुबान को मीठा अपनी प्रैक्टिसेस से करिए। आप अपने जितने रिलेशन बिगड़ चुके हैं उनको कभी-कभी बटरिंग करना शुरू करिए। बटर, अब ये बटर कहाँ से आ गया, बटर का क्या इंपॉर्टेंस है? अगर हम बटर को देखें तो बटर है क्या, कौन से ग्रह की वस्तु है? जी हाँ, अब इतनी वीडियोस तो आप देख देख के समझ ही गए होंगे। आधा आधा तो एस्ट्रोलॉजर आपको मैंने ऐसे ही बना दिया है। अब जी हाँ, बटर का मतलब है शुक्र। अब यहाँ पर आपको सब कुछ ज़ुबानी ही करना है, सब कुछ आपको ज़ुबानी ही मंगल ले आना है, आपको ज़ुबानी ही शुक्र ले आना है, आपको ज़ुबानी ही शनि ले आना है, आपको कोई उपाय करने की ज़रूरत ही नहीं है। सब कुछ आपको, जैसे कहते हैं ना, इमेजिनेशन में सब कुछ आएगा। अब कैसे आएगा? मान लीजिए आपने किसी को बटरिंग करनी है, बटरिंग कैसे करेंगे आप? बटरिंग का तरीका और उसके फ़ायदे समझ लीजिए क्या हैं। मान लीजिए कहीं पर आपको लगता है, जैसे एक बच्चा बटरिंग करता है ना अपने माता पिता से, पापा मम्मा ये दिला दो वो दिला दो, लोग बोल ही देते हैं अरे इतनी प्यार से बोल रहा है बच्चा दिला दो ना। तो इसी तरीके से आपके साथ भी ये चीज़ होगी। आपको कुछ समय के लिए बच्चा अपना जो अंदर है बच्चा, उसको जगाना पड़ेगा। उस बच्चे को जगा के आप दूसरे के साथ उसको मक्खन लगा लगा के अपने काम निकलवाइए। अगर आप जॉब प्लेस पर हैं तो उस सुपीरियर या हायर अथॉरिटीज़ के साथ अपने कनेक्शन अच्छे बनाइए, मक्खन लगा लगा के अपने लिए जो अच्छी चीज़ें हैं उनको लेना शुरू करिए। जैसे कि आपकी प्रमोशन है, एक अच्छा रोल है, कोई अच्छा प्रोजेक्ट है, आपकी सैलरी इंक्रीमेंट है, कुछ भी। अगर आप अकेले पड़े रहोगे तो कोई बुलाएगा ही नहीं, आपके पास मौके ही नहीं आएंगे। मौके या फिर जोड़ने की बात करें, जोड़ना, जुड़ाव या कुछ भी चीज़ आपस में जुड़ती है, वो जोड़, वो जोड़ होता है बुध।
अब ये बुध कैसे है? टाँका तो आपने सुना होगा, टाँका जैसे रिंग में लगता है, कलई का टाँका, कुछ भी, ये जो जोड़ होता है ना, ये बुध होता है और बुध ही आपको एक दूसरे से जोड़ता है। कई लोग बहुत परेशान होते हैं जो अब्रॉड चले जाते हैं, अब्रॉड जाके उनके बहुत परेशान होते हैं, उनको काम नहीं मिलता, उनको कुछ नहीं मिलता, वो कई बार डिप्रेशन में चले जाते हैं, गलत संगत में पड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि अगर इंसान परदेश में गया है तो परदेश में जाके जब तक एक दूसरे दूसरे तीसरे चौथे पांचवें का कनेक्शन आपस में नहीं होगा ना, किसी भी व्यक्ति का, एक अगर मान लो परेशानी है, उसने अपने दोस्तों को बोल दिया कुछ ना कुछ जॉब कर लो के, इस तरह से वो कनेक्शन जब तक इंसान का नहीं होगा तो इंसान अब्रॉड जाके तरक्की नहीं कर पाता या उसके लिए तरक्की करना बहुत मुश्किल होता है। बहुत से ऐसे लोग होंगे जिन्होंने खुद अपने दम पर ही अपने आप को वहाँ स्टेबल किया है और कुछ लोग स्ट्रगल कर रहे हैं क्योंकि उनके पास वो एक्चुअल कनेक्शन ही नहीं बन पा रहे हैं जो उनको आगे तक पहुँचाए। तो आप समझते जा रहे हैं ज्योतिष हर जगह है और ये कनेक्शंस हमारी ज़ुबान से ही बनेंगे। हमारी ज़ुबान अच्छी होगी तो हमारे दोस्त अच्छे बनेंगे, दोस्त अच्छे बनेंगे तो हमें लीड्स मिलेंगी, हमें अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, हमें सलाह मिलेंगी, हमें सब कुछ मिलेगा। पर दोस्ती अच्छे नहीं है तो हम अकेले ही पड़े किनारे में सड़ते रहेंगे आलू बैंगन की तरह। तो इस तरह से अपनी ज़िंदगी इस तरह से मत बनाइए, थोड़ा सोशल होने की कोशिश करिए, ज़ुबान को अच्छा रखिए, किसी के साथ बातें शेयर करिए। बहुत से लोग जॉब प्लेस में परेशान होते हैं। क्यों परेशान होते हैं? मान लीजिए फीमेल का ही केस ले लीजिए। फीमेल के केस में क्या होता है कि उसको कई बार मन में कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, मेंटल प्रॉब्लम्स होती हैं। कई बार वो ये शिकायत करती हैं कि मुझे वो गलत ढंग से देख रहा है, मुझे गलत ढंग से उसने ट्रीट किया, ये तो वो शिकायतें लगाना शुरू कर देती है। यानी कि अच्छी बातें ना करके शिकायतें, यानी कि कुछ बातें देखिए, जहाँ शिकायत लगानी है वहाँ शिकायत लगाइए, पर जहाँ नहीं लगानी है वहाँ उस मैटर को आप हेल्दी वे में सॉर्ट आउट भी कर सकते हैं। पर जब शिकायतें लगाना शुरू हो जाते हैं ना, जब किसी के ऊपर फॉल्स एलिगेशंस लगने शुरू हो जाते हैं, तब इस केस में ना सामने वाले लोग क्या करते हैं, इसको साइड करो, इसको अलग ही रखो, हमारे पास ला मत लाओ वरना कोई झूठा आरोप लग जाएगा हमारे ऊपर या कुछ भी हो जाएगा। इस तरह से चीज़ें होती हैं। यानी अब दूसरा केस मेल्स जो हमारे पुरुष वर्ग के होते हैं, पुरुष वर्ग के भी लोग इसी तरीके से परेशान होते हैं। कुछ मेंटल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं या फिर वो गलत बोलते हैं, किसी के साथ गलत व्यवहार कर दिया, किसी को गलत बोल दिया, कहीं गाली गलौज कर दी, कहीं कुछ कर दिया, तब उनका एक जो रेपुटेशन है, एक जो उनका फीडबैक है वो अच्छा नहीं जाता है, जिस वजह से वो जॉब में भी ग्रो नहीं कर पाते हैं। सिंपल सी एक बात समझ लीजिए, ऊपर वाले ने या फिर अगर आपको जीवन दिया है तो वो हंस के या रो के वो आपको डिपेंड करता है कि आपको कैसे जीना है। इसी तरीके से वर्क प्लेस का काम है, वो काम तो आपको करना ही करना है, चाहे वो हंस के करो चाहे रो के करो। हंस के करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको नई अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी उसी काम के साथ साथ। अगर रोके करोगे तो वो देने वाला भी यही सोचेगा, यार बड़ी मुश्किल से एक काम दिया वो भी इससे ढंग से नहीं हो रहा है, तो कभी भी आप अपने रास्तों को खोलते नहीं हो, बंद करते जाते हो। तो थोड़ा बहुत देखिए प्रैक्टिकल चेंजेस ज़रूरी हैं। आप थोड़े उपाय भी समझ लेते हैं, उपाय के लिए आप इंतज़ार कर रहे होंगे कुछ लोग। आप लोगों के फीडबैक देखिए बहुत अच्छे आते हैं कि आप लोग कहते हैं कि मैं पूरा डिटेल में समझा देता हूँ। हाँ, थोड़ी वीडियो थोड़ी बहुत बड़ी हो जाती है, पर शॉर्ट वीडियो भी है इनके लिए। जो लोग सिर्फ दो मिनट मैगी खाना चाहते हैं उनके लिए भी है, पर ये इन्फॉर्मेशंस ऐसी हैं जिन्हें दो मिनट या पाँच मिनट या दस मिनट में नहीं ख़त्म किया जा सकता है, इसलिए मुझे पूरा डिटेल में आपको समझाना पड़ता है। अब हम उपाय की बात समझ लेते हैं। मान लीजिए आपको लगता है कि ज़ुबान अच्छी नहीं है, तो सिंपल एक काम करना कर शुरू करिए। सबसे पहले सुबह उठते ही लोग क्या करते हैं, पानी पीते हैं। तो आपने क्या करना है, कुल्ला करना है। पहले पानी मुंह में लेके कुल्ला करके आप हाथ से या उंगली से जैसे मर्जी चाहे ऐसे करके कुल्ला करना शुरू करिए। इससे आपका बुध सही होगा, चंद्रमा की मदद मिलेगी। सुबह उठते ही कुल्ला करना शुरू करिए, उसके बाद आप ब्रश करिए, जो मर्जी करिए। उसके बाद आपको जनरल गले में क्या करना है, एक चांदी की चेन पहन के रखिए या फिर लाल धागा पहन के रखिए, उसके अंदर एक तांबे का छेद वाला पैसा पहन के रखिए, ये ज़रूरी है। चाहे तो आप सोने की चेन में भी पहन सकते हो, चाहे तांबे में पहन सकते हो या फिर चांदी की चेन में भी पहन सकते हो। अब इसके साथ साथ थोड़ा सा शनि और बुध का आपस में मेल करना ज़रूरी है, वही छल्ला पहन लीजिए। अब इसके साथ साथ एक काम और ट्राई करना शुरू करिए, देखिए आपको कैसे बेनिफिट्स मिलेंगे। बहुत इसके अच्छे इफेक्ट्स आए हैं, बहुत सारे केसेस में इसको यूज़ किया गया है। नब्बे दिन आपको लगातार ब्लैक टी या ब्लैक कॉफ़ी लेना शुरू करना है। उन लोगों के लिए खासकर वरदान साबित होगी जिन लोगों को नशा करने की आदत है, किसी तरह से रात को बहुत ज़्यादा सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू इस तरह से कुछ खाते हैं, रात को नींद नहीं आती है। यहाँ पर आपको सिर्फ ब्लैक टी या ब्लैक कॉफ़ी ही लेनी है, उसमें दूध नहीं डालना है, मीठा डाल सकते हो। इस तरह से आप लेना शुरू करिए। बाकी आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि इन वीडियोस को ज़रूर उन लोगों तक शेयर कर दीजिए जिनको ऐसी जानकारियों की ज़रूरत होती है। आप लोगों के मैसेजेस, आप लोगों के फीडबैक ज़बरदस्त आ रहे हैं। बाकी अब बुक्स का काम एक तरीके से समझ लीजिए मध्य तक पहुंच चुका है, बाकी थोड़ा सा काम अभी रह गया। कुछ दिनों में किताबें आपके लिए ज़रूर आ जाएंगी। करना, अलाइन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, टाइम लग जाता है, क्योंकि ज़्यादा इतने रिसोर्सेज भी नहीं है मेरे पास कि मैं इस तरह से अपनी, क्योंकि सारा कुछ मैंने खुद ही करना है, सारी जो भी किताब आएगी आप लोगों के लिए वो फ़ायदे पहुंचाने वाली किताबें होंगी। हाँ, अगर आप लोग ज्योतिष पढ़ रहे हैं और आपको एक्चुअल ऑथेंटिक किताबें लाल किताब की पढ़नी है तो आपको सिर्फ और सिर्फ सजेशन दिया जाता है कि बेणी माधव गोस्वामी जी की ही किताबें पढ़ें और कोई किताबें ना पढ़ें। और अगर आप किताबें एक्चुअल मंगवाना चाहते हैं जो लाल किताब की एक्चुअल हिंदी में है, दो वॉल्यूम का सेट है 1952, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। आप लोगों के लिए डिस्काउंट प्राइस में दिल्ली से अरेंज करवा के आपके एड्रेस तक भिजवा भी दी जाएंगी। बाकी मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।